Vande Mataram, all the students. Today we will keep continue the poem Ode to a Nightingale. पिछले वीडियोस के अंदर हमने देखा था कि कवि नाइटिंगेल के साथ में किसी जंगल या चरागाह के अंदर जाना चाहता है और इस सांसारिकता को वो छोड़ना चाहता है। अब कवि यहाँ पर नाइटिंगेल के लिए कह रहा है thou was not born for death immortal bird कवि इस बर्ड को कहता है इमोर्टल बर्ड यानी हमेशा अमर रहने वाला पक्षी। यानी नाइटिंगेल एक हमेशा अमर रहने वाला पक्षी है। तुम्हारा जन्म मरने के लिए नहीं हुआ है, यानी तुम तो हमेशा अमर हो। No hungry generations tread thee down कोई भी पीढ़ियाँ जनरेशन्स कहते हैं पीढ़ियों को, यानी कोई भी भूखी जो पीढ़ियाँ हैं, जो हमेशा एक दूसरे पे अटैक करने के लिए तैयार रहती है, एक दूसरे को गिराने के लिए तैयार रहती है, वो पीढ़ियाँ भी तुम्हारे को कभी कुचल के नीचे नहीं गिरा सकती। ट्रेड करते हैं कुचलने को। द वॉइस आई हियर वो आवाज़ जो तुम्हारी मैं सुनता हूँ दिस पासिंग नाइट आज रात्रि को ये जो रात्रि गुजर रही है, इस गुजरती हुई रात्रि को जो तुम्हारी आवाज़ मैं सुन रहा हूँ was heard in ancient days ऐसी आवाज़ प्राचीन समय में भी सुनी जाती थी। किसके द्वारा? बाय एम्परर एंड क्लाउन राजाओं के द्वारा और उनके जो क्लाउन होते थे विदूषक, उनके द्वारा वो भी तुम्हारी इस गीत को सुनते थे। परहैप्स शायद द सेल्फ सेम सॉन्ग शायद ये इसी प्रकार का जो सॉन्ग है that found a path through the sad heart of Ruth शायद हो सकता है कि जो आज ये सॉन्ग मैं सुन रहा हूँ, वैसा का वैसा सॉन्ग रूथ जो थी, जिसका दिल कैसा था सैड हार्ट बहुत दुखी थी, उसने भी ये सॉन्ग शायद सुना होगा। रूथ एक बाइबल का कैरेक्टर है, जो अनजानी जगह पे चली जाती है, जिसके बाद वो होम सिक रहती है अपने घर आने के लिए और दुखी रहती है। तो उसने भी ऐसा सॉन्ग सुना होगा when sick for home जब वो बीमार थी। बीमार सिक फॉर होम जो वर्ड है, सिक होम के लिए जब यूज़ में आता है, वो आता है घर जाने की लालसा या इच्छा के लिए, दुखी होना।
She stood in tears amid the alien corn वह खड़ी होगी और आँसू बहा रही होगी। कहाँ पर? एलियन एलियन कहते हैं विदेशी जगह पर। कौन मतलब कोई चरागाह वगैरह होगा, वहाँ पे वो भी खड़ी होगी और आँसू बहा रही होगी। ऐसा गीत सुनते हुए। The same that often times hath charmed magic casements opening on the foam of perilous seas in fairy lands forlorn. ऐसा का ऐसा संगीत और कहाँ सुनाई दिया होगा अक्सर? ऐसे महल वगैरह थे जिनकी खिड़कियाँ वगैरह जो थी वो समुद्र की तरफ़ खुलती थी, तो उन खिड़कियों से होकर भी ऐसा संगीत सुनने को मिलता है, जहाँ पर उस समय जादू के द्वारा, मैजिक के द्वारा राजकुमारियाँ वगैरह को वहाँ पे बंद रखा जाता था, तो उन राजकुमारियों ने भी ऐसा संगीत सुना होगा। उन्हें भी कोई आशा नहीं होगी कि वो भी कभी आज़ाद होगी, तो उस समय उन्होंने भी ऐसा सैड जो गीत है वो उन्होंने सुना होगा। कैसमेंट्स जो होता है उसको कहते हैं विंडोज़ को, खिड़कियों को। फेरिलस कहते हैं डेंजरस को, खतरनाक को। फॉरलॉन का अर्थ है सुनसान या परित्यक्त, फेरी मतलब परी वगैरह। आगे कवि कहता है फॉरलॉन, ये जो शब्द है forlorn, the very word is like a bell, ये शब्द ही किसके समान है? बेल के समान, घंटी के समान है ये शब्द भी। ये जैसे ही कोई घंटी होती है उस बजती है तो सबका ध्यान उसकी तरफ चला जाता है, वैसे ही वो ये शब्द सुनता है तो उसका ध्यान अचानक केंद्रित हो जाता है। टू टॉल मी बैक, ये शब्द बजने का काम करता है, टोल कहते हैं रिंग को बजने का। Back from thee to my sole self, जब ये शब्द बजता है तो मुझे लगता है कि वापस मैं अकेला हो चुका हूँ। यानी इससे पहले कवि अपने आप को किसके साथ महसूस करता था कि वो नाइटिंगेल के साथ में है, लेकिन अब वो कह रहा है कि ये जैसे शब्द सुना है मैंने, मुझे लग रहा है, सोल कहते हैं एकमात्र को, अकेले को। एड्यू, अब वो इसको कहता है एड्यू, एड्यू का मतलब है अलविदा कहना, farewell. The fancy can not cheat so well, कि स्वप्न जो होता है, कल्पना जो होती है, वो इतना चीट नहीं कर सकती, इतना धोखा नहीं दे सकती इतने अच्छे तरीके से, as she is famed to do, जितना कि तुम फेमस हो किसके लिए, इतनी अच्छी तरीके से धोखा देने के लिए। अब यहाँ पे कवि नाइटिंगेल को धोखा देने वाला बता रहा है यहाँ पे। डिसीविंग एल्फ, तुम किस समान हो? एक धोखेबाज नन्ही परी के समान। एल्फ कहते परी को।
एड्यू एड्यू अब उसको वो अलविदा कहता है, फेयरवेल कहता है। दाई प्लेंटिव एंथम, तुम्हारा ये जो संगीत था दर्द भरा, प्लेंटिव कहते हैं दर्द भरे को, तो तुम्हारा ये जो दर्द भरा संगीत था, फैड्स, उसकी आवाज़ अब कमज़ोर हो जाती है, पास्ट द नियर मिडोज। जब ये आवाज़ किसको पास्ट करती है, किससे होकर गुजरती है, पास के ही चरागाह को होकर गुजरती है, तो आवाज़ इसकी धीमी पड़ जाती है। ओवर द स्टिल स्ट्रीम, जब ये शांत नदी की या धारा के ऊपर से होकर आती है तो और ज़्यादा आवाज़ धीमी होती जाती है। यानी कवि जहाँ खड़ा होता है उसके आगे चरागाह है या कोई नदी है तो उससे आगे जब वो पक्षी चला जाता है तो उसकी आवाज़ धीमी हो जाती है। Up the hill side, hill side के ऊपर भी आवाज़ जो थी वो भी धीमी हो जाती है। Now it is buried deep in the next valley glades, और अब ये आवाज़ जो है अब तो ये पूर्ण रूप से बंद ही हो गई है। अगली जो घाटी वगैरह है या अगले घाटी के जो चरागाह है, ग्लेड्स कहते चरागाह को, वहाँ शायद ये आवाज़ गायब हो गई है। अब कभी कोई आवाज़ सुनाई नहीं देती। वॉज इट अ विजन, अब कवि ये सोचता है कि ये क्या कोई स्वप्न था, विजन मतलब स्वप्न ही है, और अ वॉकिंग ड्रीम, या वो जाग रहा था और स्वप्न देख रहा था। फ्लेड इज दैट म्यूजिक, अब वो जो संगीत था वो तो अब गायब हो चुका है। डू आई वेक, क्या मैं जग चुका हूँ, और स्लीप, या मैं सोया हुआ हूँ। ये कवि सोच रहा होता है, यानी वो सोचता है कि ये जो संगीत था क्या मैं नींद के अंदर सुन रहा था क्या, या मैं जागते हुए ये संगीत सुन रहा था। Thank you.